हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आपकी पढ़ाई भी काफ़ी अच्छे तरीके से चल रही होगी। प्यारे बेटा, आज की इस क्लास में आपको मैं पढ़ाऊंगा शुक्राणुजनन के बारे में, शुक्राणुजनन क्या होता है। देन अगले क्लास में आपको अंडाणु जनन बताऊंगा, अंडाणु जनन क्या होता है। देखो, ये जो शुक्राणुजनन और अंडाणु जनन है, दोनों ही प्रक्रियाएं आती हैं युग्मक जनन यानी कि gametogenesis के अंदर आती हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले मैं आपको बता दूं तो ये चैप्टर नंबर दो मानव जनन का टॉपिक है और इसको हम आज पढ़ेंगे। पढ़ने क्या वाले हैं तो आज पढ़ेंगे gametogenesis. थोड़ा सा मोटा वाला लेता हूं मार्कर, यानी कि हम पढ़ेंगे युग्मक जनन यानी कि gametogenesis. तो gametogenesis यानी कि युग्मक जनन को अगर हम क्लासीफाई करते हैं, तोड़ते हैं, तो यहां पर दो शब्द आपको मिल जाएगा। पहला मिल जाएगा गैमेटो और दूसरा मिल जाएगा जिनेसिस। ठीक है, गैमेटो, गैमेटो जो गैमेटो होता है बेटा वो रिप्रेजेंट करता है गैमेट को यानी कि युग्मक को। और जिनेसिस की बात कर रहे हैं तो जिनेसिस रिप्रेजेंट करता है आपके फॉर्मेशन को यानी कि निर्माण, निर्माण को। तो यहां से अगर हम बात करते हैं तो gametogenesis का मतलब क्या होता है, तो gametogenesis का मतलब होता है formation of gamete, the process by which gamete formation takes place, या फिर हम कह सकते हैं directly formation of gamete, formation of gamete called gametogenesis, यानी कि युग्मक निर्माण युग्मक जनन कहलाता है सिंपल सी भाषा में। या फिर इसको हम लिख सकते हैं the process, the process by which formation of, by which formation, formation of gamete takes place called gametogenesis. वह प्रक्रिया, हिंदी में क्या कहेंगे इसको, वह प्रक्रिया वह प्रक्रिया जिससे युग्मक का युग्मक का निर्माण होता है, वह प्रक्रिया जिससे युग्मक का निर्माण होता है उसे युग्मक janan कहते हैं। ठीक है, वह प्रक्रिया जिससे युग्मक का निर्माण होता है उसे युग्मक janan कहते हैं। इतनी सिंपल सी बात आपको हो गई। दूसरे नंबर पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो गैमेटोजेनेसिस प्रोसेस होता है वो दो प्रकार का होता है, यानी कि हम बात कर रहे हैं gametogenesis की। तो गैमेटोजेनेसिस दो प्रकार का होता है, पहला होता है spermatogenesis और दूसरा होता है oogenesis. spermatogenesis की बात कर रहे हैं तो ये हो जाएगा शुक्राणुजनन। oogenesis की बात कर रहे हैं तो इसको कहेंगे अंडाणु janan। oogenesis को क्या कहेंगे हम? अंडाणु janan कहेंगे। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे शुक्राणुजनन यानी कि spermatogenesis. तो यहाँ पर आप जान लीजिए कि जो spermatogenesis प्रोसेस होता है वो एक मेल बॉडी के अंदर होता है, यानी कि शुक्राणुजनन की जो प्रक्रिया होती है वो एक नर के शरीर में होती है और ये जीवन पर्यंत होते रहती है। यानी कि अगर spermatogenesis की प्रोसेस एक बार स्टार्ट हो गई तो वो रुकेगी तभी जब इंसान की सांसें रुकेंगी। अगर इंसान की सांसें नहीं रुक रही हैं तो spermatogenesis की प्रोसेस कंटिन्यू चलती रहेंगी। gametogenesis की बात कर रहे हैं तो दूसरे नंबर पर oogenesis जो आता है, तो oogenesis की बात कर रहे हैं तो ये oogenesis जो होता है वो फीटल लाइफ में स्टार्ट होता है, यानी कि कोई बच्ची है वो अपने मम्मी के पेट में होगी तब स्टार्ट होगा और 45 से 50 वर्ष की अवस्था में जाकर के ये समाप्त हो जाता है। ठीक है, चलिए फटाक से आप इस दो पॉइंट को नोट कर लीजिए, फिर उसके बाद हम चलते हैं अगले पॉइंट की ओर और समझते हैं शुक्राणुजनन यानी कि spermatogenesis क्या होता है। ठीक है, साथ ही साथ स्पर्मेटोलियोसिस क्या होता है, इस प्रोसेस को भी हम अच्छे तरीके से समझेंगे। फटाक से आप नोट कीजिए इसको।
चलिए प्रोसेस क्या है? शुक्राणुजनन, शुक्राणुजनन यानी कि gametogenesis, gametogenesis शुक्राणुजनन। तो हम क्या कहेंगे शुक्राणुजनन को? तो जैसे एक मिनट, एक मिनट उल्टा हो गया, spermatogenesis होता है ये, spermatogenesis, gametogenesis नहीं। जैसे हमने आपको तोड़कर दिखाया gametogenesis को, गैमेटो गैमेट को रिप्रेजेंट करता है, जेनेसिस फॉर्मेशन को, सेम वैसा ही यहाँ पर spermatogenesis sperm को रिप्रेजेंट करेगा और जेनेसिस फॉर्मेशन को। तो इसका मतलब हो जाएगा कि जो spermatogenesis होता है ये दो वर्ड से बना हुआ है, स्पर्मेटो, स्पर्मेटो प्लस जेनेसिस, जिसको हम कहेंगे formation of sperm, formation of sperm, यानी कि शुक्राणु का निर्माण या शुक्राणु निर्माण की जो प्रक्रिया होती है उसको हम शुक्राणुजनन कहते हैं। ये बात आप समझ में आई आपको कि फॉर्मेशन ऑफ जो sperm होता है उसको हम क्या कहते हैं, spermatogenesis कहते हैं। ये तो आपका टर्म हो गया। अब अगर हम बात करते हैं तो लिखेंगे कैसे, the process, the process by which sperm formation takes place called spermatogenesis, यानी कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा, वह प्रक्रिया, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा शुक्राणुओं का, का निर्माण होता है उसे शुक्राणुजनन कहते हैं। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा शुक्राणुओं का निर्माण होता है उसे शुक्राणुजनन कहते हैं। अब अगली पॉइंट की हम बात करते हैं तो ये शुक्राणुजनन की प्रक्रिया स्टार्ट कब होती है, यानी कि हम बात करते हैं the process of spermatogenesis start from, यानी कि शुक्राणुजनन की प्रक्रिया स्टार्ट कब होती है और कब से कब तक चलती है। तो हम बात करेंगे spermatogenesis, spermatogenesis स्टार्ट फ्रॉम, यानी कि शुक्राणुजनन जनन प्रारंभ कब होता है? तो यौनावस्था, यौनावस्था यानी कि प्यूबर्टी एज में spermatogenesis क्या होता है, स्टार्ट होता है। प्यूबर्टी एज किसको कहते हैं? तो मेल के अंदर जो प्यूबर्टी होता है वो तेरह से चौदह वर्ष की अवस्था में होता है। कोई अगर मेल तेरह से चौदह वर्ष की अवस्था में आ गया तो ये प्यूबर्टी में आ जाएगा। और इंड कहाँ होता है? तो इंड का होता है, ये होता है कोई इंसान जब मर जाता है तो इसमें spermatogenesis प्रोसेस बंद हो जाती है। यानी कि हम बात करेंगे तो ये लाइफ लॉन्ग चलने वाली प्रोसेस है, यानी कि जीवन प्रयत्न चलने वाली प्रोसेस है, यानी कि जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। समझ में आया? तो आप इस पॉइंट को नोट कीजिए। फिर इसके बाद हम बात करते हैं कि spermatogenesis जो प्रोसेस होती है वो कहाँ पर होती है। तो पूरी की पूरी spermatogenesis प्रोसेस जो होती है वो मेल के टेस्टिस के अंदर, यानी कि नर के वृषण के अंदर जो वृषण पालिकाएं पाई जाती हैं, वृषण पालिका के अंदर जो शुक्रजनन नलिकाएं पाई जाती हैं, उन नलिकाओं के अंदर इसका प्रोसेस होता है। वहाँ पर आपका मेल जर्म सेल होता है, यानी कि अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर शुक्रजन कोशिकाएं पाई जाती हैं, स्पर्मेटोगोनिया सेल पाई जाती हैं। उस स्पर्मेटोगोनिया सेल के अंदर डिवीज़न होता है, डिवीज़न के दौरान क्या होता है, sperm का फॉर्मेशन होता है। तो आप इतना पॉइंट नोट कीजिए। फिर उसके बाद हम बात करते हैं प्रोसेस क्या-क्या होता है, कहाँ-कहाँ पर डिवीज़न होता है उसके बारे में। जैसा कि अभी हमने आपको बताया, तो जो आपकी सेमनीफेरल ट्यूबल्स होती है, शुक्रजनन नलिकाएं होती है, टेस्टिस के अंदर पाई जाती है, तो वहाँ पर क्या होता है, मेल जर्म सेल्स होता है, स्पर्मेटोगोनिया होता है जिसको हम शुक्रजनन कोशिका कहते हैं। वहाँ पर आपका डिवीज़न होगा समसूत्री, यानी कि अगर हम बात करें तो माइटोसिस डिवीज़न होगा। देन इसके बाद आपका मियोटिक डिवीज़न होगा, यानी कि अर्धसूत्री विभाजन होता है, जिसके दौरान शुक्राणु का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर आप देखिए, तो ये आपका क्या है, एक सेल है। इसको मैं आपको पूरा फील कर देता हूँ ताकि आपको अलग दिखे। ये ये एक सेल है जिसको हम कहते हैं मेल जर्म सेल, ठीक है, मेल जर्म सेल कहते हैं, या फिर इसी को बेटा क्या कहते हैं, ठीक से लिखो पहले, या फिर इसी को क्या कहते हैं हम, स्पर्मेटोगोनिया।
स्पर्मेटोगोनिया यानी कि हम बात कर रहे हैं शुक्रजन कोशिका, ये स्पर्मेटोगोनिया सेल है। ऊपर वाले को हम क्या कहेंगे? नर जर्म कोशिका। इस नर जर्म कोशिका में क्या होता है? विभाजन होता है। कौन सा? समसूत्री विभाजन होता है। तो याद रखिए समसूत्री विभाजन में केवल और केवल कोशिका की संख्या बढ़ती है, गुणसूत्र जितना था उतना ही रहेगा। अर्धसूत्री विभाजन में कोशिका की संख्या बढ़ने के साथ साथ गुणसूत्र आधा हो जाएगा। तो इसमें क्या होता है? इसमें होता है कोशिका विभाजन, जिससे क्या होती है, एक कोशिका दो कोशिका बनाती है। इस प्रकार से इस दो कोशिका से चार कोशिका बनते हैं और ये प्रोसेस जो होती है वो कंटिन्यू चलती रहती है। एक कोशिका से दो कोशिका, दो कोशिका से चार कोशिका, फिर आठ कोशिका, सोलह कोशिका, बत्तीस कोशिका, इस प्रकार से ये प्रोसेस चलती रहती है। तो इसलिए इसको हम क्या करेंगे कि ये वाली जो सेल है वो आगे चल करके इस वाली कोशिका के जैसा कार्य करेगा और इसमें विभाजन कंटिन्यू होता रहेगा। अब हम बात कर रहे हैं तो इसी एक कोशिका को हम आगे की ओर बढ़ाएंगे, जो कहलाएगा आपका प्राथमिक शुक्र कोशिका। ठीक है, इस एक कोशिका को हम क्या करते हैं, आगे की ओर बढ़ाते हैं, जिसको हम कहते हैं प्राथमिक शुक्र कोशिका। इसको हम कलर चेंज करके बनाते हैं। ये आपकी क्या है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। ठीक है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, इसको हम कहेंगे प्राथमिक शुक्र कोशिका, यानी कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, प्राथमिक शुक्र कोशिका या शुक्रजन कोशिका। अब इस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल में क्या होगा, विभाजन होगा इस प्रकार से। ये एक कोशिका दो कोशिका का निर्माण करेगी इस प्रकार से, एक कोशिका से दो कोशिका बन जाएगी। एक कोशिका से दो कोशिका बनी तो इस कोशिका को हम क्या कहेंगे, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। ठीक है, क्या कहेंगे इसको हम, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। सेकेंडरी, अभी मैं आपको प्रोसेस बनाते समय धीरे धीरे समझा रहा हूं, फिर एक बार समझाऊंगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो कहेंगे इसको हम सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट यानी कि हम कहेंगे द्वितीयक शुक्रजन कोशिका, द्वितीयक शुक्रजन कोशिका, द्वितीयक शुक्रजन कोशिका कहेंगे। अब इस द्वितीयक शुक्रजन कोशिका में वापस से विभाजन होगा। याद रखना यहां पर जो विभाजन हो रहा है, ये जो पूरी विभाजन हो रही है, इस विभाजन को हम क्या नाम देते हैं? तो इस विभाजन को हम नाम देंगे समसूत्री विभाजन। समसूत्री विभाजन। जितनी भी विभाजन हो रही है, जितनी भी डिवीजन हो रही है, मैं इस साइड लिखूंगा और जो नाम है सेल बन रहा है उसको मैं इस साइड लिख रहा हूं। तो समसूत्री विभाजन को हम कहते हैं माइटोसिस डिवीजन। ठीक है, mitosis, mitosis division, mitosis division हुआ तो ये सारी सेल्स बनी, यानी कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बना। इस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के अंदर डिवीजन हुआ तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बना। सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनने के लिए जो डिवीजन हुआ वो क्या हुआ? प्राइमरी, यानी कि प्राइमरी माइटोसिस डिवीजन हुआ। Sorry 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 primary meiotic, primary meiotic division हुआ। यानी कि हम बात कर रहे हैं प्राथमिक या प्रथम अर्धसूत्री विभाजन, प्रथम अर्धसूत्री विभाजन हुआ। ठीक है, प्रथम अर्धसूत्री विभाजन के दौरान ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में बदल गया। अब इस सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में वापस से डिवीजन होगा तो ये आगे चल करके कुछ और सेल का फॉर्मेशन करेगा, आगे चल करके कुछ और सेल का फॉर्मेशन करेगा जिसको हम स्पर्मेटिड यानी कि शुक्राणु प्रसु के नाम से जानेंगे। तो इस सेल को हम क्या कहते हैं? शुक्राणु प्रसु यानी कि स्पर्मेटिड कहते हैं। स्पर्मेटिड यानी कि हम बात करते हैं तो इसको कहते हैं शुक्राणु प्रसु, स्पर्मेटिड। कैसे बना स्पर्मेटिड? तो डिवीजन हुआ यहां पर स्पर्मेटिड बनने के लिए, वो हुआ second meiotic division. Second meiotic division हुआ, यानी कि हम बात कर रहे हैं द्वितीयक द्वितीयक अर्धसूत्री विभाजन, द्वितीयक अर्धसूत्री विभाजन हुआ, ठीक। तो द्वितीयक अर्धसूत्री विभाजन हुआ तो स्पर्मेटिड बना, और ये स्पर्मेटिड में अब विभेदन होगा। विभेदन होने का मतलब क्या होता है कि ये आगे चल करके आपके स्पर्मेटोजोआ यानी कि शुक्राणु का निर्माण करेगा। तो ये जो होता है आगे चल करके क्या करेगा, स्पर्मेटोजोआ बनाएगा, जिसको हम sperm कहते हैं। इस प्रकार से देखिए, इसको हम क्या कहते हैं, स्पर्मेटोजोआ, स्पर्मेटोजोआ यानी कि इसको हम sperm भी कहते हैं। यानी कि हम बात करते हैं तो ये शुक्राणु। तो यहां पर आप एक बात याद रखेंगे, स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ बनना ये स्पर्मेटोलियोसिस कहलाता है। क्या कहलाता है? स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ या sperm का बनना स्पर्मेटोलियोसिस कहलाता है। हिंदी में कहें तो शुक्राणु प्रसूत से शुक्राणु बनना स्पर्मेटोलियोसिस कहलाता है। बात समझ में आया? तो मैं आशा करता हूं कि ये बात आपको समझ में आ गई होगी, पूरा spermatogenesis समझ में आ गया होगा। एक बात और ध्यान रखिए, जो spermatogenesis होता है या फिर जो आपका oogenesis होता है, शुक्राणुजनन जो आपका अंडाणु जनन होता है, इन दोनों को तीन अवस्थाओं में बांटा गया है। कौन कौन सी तीन अवस्थाएं उसको देख लीजिए आप एक बार यहां पर, तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये जो अवस्था है जो मैं डॉट डॉट कर रहा हूं, इसके ऊपर की जो अवस्था है इसको हम कहते हैं विभाजन अवस्था, विभाजन अवस्था या भी हम कहें द्विगुणन अवस्था, हिंदी में सिर्फ है विभाजन अवस्था, विभाजन अवस्था, जिसको हम कहते हैं मल्टीप्लिकेशन फेज, मल्टीप्लिकेशन फेज के नाम से जानते हैं। यहां पर क्या होता है, केवल और केवल कोशिकाओं की संख्या बढ़ रही होती है मल्टीप्लिकेशन फेज में। उसके बाद यहां पर जब आपका प्रथम अर्धसूत्री विभाजन होता है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं वृद्धि अवस्था, वृद्धि अवस्था यानी कि ग्रोथ फेज कहते हैं। यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं तो यहां पर जो आपकी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट होती है वो साइज में बड़ी होती है। देन नीचे की जो आपकी अवस्था है ये पूरी की पूरी अवस्था क्या कहलाती है, विभेदीकरण अवस्था, जिसको हम कहते हैं डिफ्रेंसिएशन फेज, ठीक है, या विभेदन अवस्था, विभेदन अवस्था या परिपक्वन अवस्था कहते हैं, इसको हम कहते हैं डिफरेंशिएशन फेज। ठीक, तो इस प्रकार से ये आपका spermatogenesis प्रोसेस कंप्लीट होता है। तो मैं आशा करता हूं कि spermatogenesis आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देन अभी मैंने आपको क्या बताया कि ये जो आपका स्पर्मेटिड है ना, ये स्पर्मेटिड sperm में बदलेगा। तो लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं तो स्पर्मेटिड के किस पार्ट से sperm का क्या पार्ट बनेगा, तो मैं आपको वहाँ पर ऐसे ही बता दे रहा हूँ। स्पर्मेटिड के अंदर जो आपका गोल्जी बॉडी होता है वो sperm का एक्रोसोम बनाता है, ठीक, बस यही चेंजेस होता है, उसके बाद कुछ नहीं होता। स्पर्मेटिड का जो गोल्जी बॉडी होता है वो sperm का एक्रोसोम बनाता है। बात समझ में आई? चलिए, तो मैं आशा करता हूं कि पूरी की पूरी प्रक्रिया आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। बने रहिए आप हमारे साथ biology पढ़ने के लिए। फटाक से आप इस पॉइंट को नोट कीजिए।